So hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों, आज ये मैं आप लोगों के सामने लिस्ट लेके आया हूँ other than inter scholarship and fees remaining session 21-22 data OBC category. दोस्तों, कहने का मतलब है कि ओबीसी कैटेगरी में जिन भी छात्र छात्राओं का वजीफ़ा यानी कि स्कॉलर नहीं आया है, वो किन कारणों से नहीं आया है, आपको इस वीडियो में मैं जानकारी दूंगा और उसको सुधारने के लिए आपको क्या करना होगा ताकि दोबारा स्कॉलर आपका सही तरीके से आ सके, इस वीडियो में बताऊँगा। तो आप वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखिए। साथ ही साथ चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटा वाला बटन भी दबा दीजिए। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँगा एसआर नंबर है, उसके बाद रजिस्ट्रेशन नंबर है, जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर से आपने scholarship को जो है सबमिट किया था और स्कूल में जमा किया था। उसके बाद यहाँ पर स्टूडेंट्स नेम है, उसके बाद यहाँ पर फादर्स नेम है, उसके बाद इंस्टीट्यूट नेम है जहाँ पर आप पढ़ते हैं, उसके बाद कोर्स आपका है बैचलर, जो भी आप हैं यहाँ पर इंटर से ऊपर जो भी बच्चे पढ़ते हैं B A, B S C, B com, M com आदि आदि कोर्सेज़ के उनका है। यहाँ पर टाइप भी बताया गया है, फ्रेश आपने लॉगिन किया था या रिन्यूअल। कास्ट तो दोस्तों मैं आपको बता दूं सिर्फ ओबीसी कैटेगरी का जो है ये डाटा, ये लिस्ट ओबीसी कैटेगरी की है। तो आप जो है ओबीसी में आते हैं तभी इस लिस्ट को डाउनलोड कीजिए, अन्यथा जो है आगे की वीडियो का इंतज़ार कीजिए। और यहाँ पर आपको जो है रीज़न बताया गया है कि क्यों आपका वजीफ़ा स्कॉलर नहीं आया है। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले बता दूँ आपको कि यहाँ पर लगभग लगभग आपका ये पीडीएफ 2000 पेज का है। तो इस तरह से आप यहाँ पर नाम अगर अपना ढूंढने बैठेंगे तो आपको हो सकता है महीनों लग जाएं, आप अपना नाम ना ढूंढ पाएँ। इसके लिए सबसे पहले आपको नाम ढूंढने में करना क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आपको स्लाइड बार पे जाना होगा, यहाँ पर आपको एक सर्च का ऑप्शन मिलता है। दोस्तों यहाँ पर मेरे में सबसे ऊपर ही है सर्च का ऑप्शन, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर मेरा एक दोस्त है जिसका स्कॉलर नहीं आया, मैं उसका सर्च करके आपको दिखा देता हूँ। उसके पिता का नाम राम शरण वर्मा है, तो मैं उनके पिता के नाम से उनका सर्च करता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं राम लिखता हूँ तो जो भी जो भी यहाँ पर आर एस से नाम है तो वो यहाँ पर आ जाते हैं, राम शरण वर्मा। तो यहाँ पर अभी दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर आ जाएगा कि राम शरण वर्मा का जो है है या नाम नहीं है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं उनका अमन वर्मा स्टूडेंट का नाम है, ये यहाँ पर आप देख सकते हैं वह आ चुका है। यहाँ पर 902 नंबर पे है। यहाँ पर इनका रजिस्ट्रेशन नंबर दिया गया है, यहाँ पर उनका नेम है अमन वर्मा, उनके पिता का नाम है राम शरण वर्मा। पढ़ते कहाँ हैं तो श्री बैजनाथ शिवकला महाविद्यालय मंगलपुर में पढ़ते हैं, बीए में हैं, मेरे साथी हैं, बीए फर्स्ट सेकेंड ईयर में हैं। फ्रेश इन्होंने जो है अप्लाई किया था, ओबीसी कैटेगरी में थे। यहाँ पर आप देख सकते हैं result not declared yet, duplicate enrolment number, enrolment roll number, marks not matching with university uploaded data. दोस्तों कहने का मतलब है इनका क्यों नहीं आया, तो पहली बात तो इनका बीए फर्स्ट ईयर का रिजल्ट नहीं डिक्लेयर्ड हुआ, दूसरी बात इनका डुप्लीकेट जो है इनरोलमेंट नंबर रहा है, और तीसरी बात यह कि इनके जो मार्क्स अपलोड किए गए हैं वो यूनिवर्सिटी से मैच नहीं कर रहे हैं, इसलिए इनका scholarship नहीं आया। तो दोस्तों अब यहाँ पर सबसे जो मेन बात है वो ये है कि आपको करना क्या है। तो यहाँ पर ये लिस्ट सबसे पहले आप कैसे डाउनलोड करेंगे और आप अपना नाम कैसे सर्च करेंगे ये मैं बता चुका हूँ। लिस्ट डाउनलोड करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिलेगी, उस लिंक को आप डायरेक्ट डाउनलोड करके अपना जो है स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले आपको बताना चाहता हूँ जिनका नहीं आया वो करेंगे क्या। दोस्तों यहाँ पर सरकार ने कहा है कि वो रजिस्ट्रेशन का जो है प्रक्रिया दोबारा से करेक्शन डेट जो है जारी करेंगे, जिसमें करेक्शन करके आप कर सकते हैं। तो अब करेक्शन डेट अभी जारी नहीं हुई है, जब जारी होगी तो मैं उसकी भी वीडियो डिटेल में बना दूंगा। अगर यदि आपसे नहीं हो पाता है ऑनलाइन तो आप अपने कॉलेज में जाकर अपने यहाँ स्टाफ से बात करके इसको जो है सही करा सकते हैं, करेक्शन करा सकते हैं। दोस्तों यही जो है आज की इस वीडियो का टॉपिक था। इसमें जितने लोगों के नाम हैं उनका जो है स्कॉलर डायरेक्ट नहीं आने वाला, तो आप यहाँ से चेक कर लीजिए। उसके बाद जो भी आपका दिक्कत है वो आप अपने कॉलेज में जाकर चेक करवा के दोबारा से करेक्शन करा लें, उसके बाद जो है आपका स्कॉलर आ जाएगा। दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में बताइए, और यदि आपका नाम इस लिस्ट में नहीं है तो आप अपना नाम और फादर्स नाम जो है डाल दें और कॉलेज का नाम भी कमेंट्स में लिख दें, ताकि मैं अलग से जो है वो लिस्ट भी डाउनलोड करके आपको दिखा सकूं। तो जो भी मैंने आपको बताया है वो बिल्कुल क्लियर जानकारी है, ये ऑफिशियल जो है लिस्ट है और यहाँ बिल्कुल सही लिस्ट है, क्योंकि मैंने इसीलिए अपने दोस्त का नाम जो है सर्च करके दिखाया आपको, ताकि आपको कोई भी फेक ना लगे। और यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें और आगे ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटा वाला बटन ज़रूर दबा दें। धन्यवाद।